Hello, Welcome to Be Banker ! दिसन जीव स्वाय दोस्ता हूं हमाने चानल Be Banker में स्वागत ज़्यूमें दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इंग्लिज में टाइम बताना सीखेंगे सीखेंगे बिल्कुल आसान भासा में असान तरीके से बने रे वीडियो के अने तक चले शुरू करते हैं जो लोग नहीं है हमारे चैनल पर इनके लिए बता दोगे हमारे चैनल पर चल रहा basic spoken English class और इस class में हम लोग English सिखते हैं बिल्कुल basic से बिल्कुल zero से जुड़ जाए हमारे classes से सब्सक्राइब करना है साथ ही बैल अकन दबाने से बैल अकन दबाएंगे class आएगे message आगा class हो चुकी है अब सीज़े सीज़ेश दिएगे WhatsApp नमर पर सिर्फ और सिर्फ WhatsApp करके भी हमारे classes से जुड़ सकते हैं वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूली बटटेल भी बताऊंगा ठीक है तो सबसे पहले हम लोग ट्रिक से सीखते हैं ठीक है दोस्तों अगर आप घड़ी में ध्यान दें तो कुल पांच प्रकार के समय ही बशते हैं अभी मैं अगर नोटिस करूँ तो घड़ी में बजा हुआ है दो बज करके 19 मिनट कोई भी एक आकड़ा हम लोग पकड़ेंगे है ना दो तीन चार ठीक है दो पकड़ लेते हैं तो देखे घड़ी में बजेगा पहला जो समय बजता है वो बजता है दो दो बजे तीन बजे चार बजे सवा दो सवा तीन सवा चार सवा पांच ऐसा ही है ना तीसरा बजता है साड़े साड़े तीन साड़े दो साड़े चार साड़े पांच साड़े छे ठीक है चौथा बजता है पौने पौने दो पौने तीन पौने चार पौने पांच है ना और पांशवा जो बजता है ये ब रात भर में घड़ी में यहीबजता रहता है, ठीक है? समझ में आ गया? अब पांचों को हम लोग बारी-बारी से सीकते हैं, फिर हम लोग डीटेल से भी सीखेंगे, है न, यह ट्रिक है, यह देखे, मान लीजे घड़ी में अभी बज रहा है दो, मान लेते हैं, ठीक है, अभ वहाँ पर अभी छिपा हुआ रहेगा ठीक है तो it's two o'clock अभी दो बज़े हैं समझ में आ रहा है अगर तीन बज़ता तो हम लोग बोलते it's three o'clock चार बज़ता तो बोलते it's four o'clock पाँच बज़ता it's five o'clock समझ में आ गया दूसरा सीखते हैं सवा दो ठीक है सवा दो यानिके दो पंद्रा है ना सवा तीन होता तो तीन पंद्रा सवा चार होता तो चार पंद्रा सवा का अंगरेजी होता है quarter सवा का अंगरेजी होता है quarter और quarter past 2, अभी सवा 2 बजे हैं, तो सवा 2 का quarter past 2 ठीक है, सवा 3 होता quarter past 3, सवा 4 होता quarter past 4, सवा 5 quarter past 5, ठीक है, समझ मैं यह चीज है, सिर्फ आपको सवा के लिए लगाना है quarter past और जो भी हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो तो 2, 3, 4, 5 हो जाएगा सवाज मैं यह चीज, बढ़ते हैं आगे, साढ़े ठीक है, तो साढ़े का होता है दोस्तो half past, साढ़े का क्या होता है half past, साढ़े का मतलब 2, 30, 3, 30, 4, 30 5, 30, 30 वाला जो सिर्फ है ठीक है, मतलब जब 6 पे आ जाती है हमारी, जो घड़ी की सुई है, बड़ी वाली सुई, जो घड़ी का काटा है, वो कहां पे आ जाता है, 6 पे ठीक है, तो अब देखे, साढ़े 2, साढ़े का मैंने आपको क्या बताया, half past, और 2 का 2, 2 का 2, है ना, it's half past 2, अगर साढ़े 3 होता half past 3, साढ़े 4 होता half past 4, clear है, समझ मैं रहा है बहुत आसान है, बहुत easy ठीक है, चाओ था देखे, पॉने दोस्तों देखे 2, 45 को हम लोग पॉने 3 बोलते हैं, है ना पॉने 2 नहीं बोलेंगे, पॉने 2 बोलेंगे तो 1, 45 हो जाएगा गड़ी तो देखना आता है, मैं यह इस बात की उमीद कर रहा हूं इस वीडियो में, है ना तो पॉने 3 बोलते हैं, 2, 45 को तो पॉने को हम लोग बोलते हैं, quarter 2 पॉने को क्या बोलेंगे, quarter 2 याद कीजिए, quarter हम लोगों ने पहले भी किया है बड़ वो quarter past था, यह quarter 2 है है ना, पॉने को क्या बोलेंगे, quarter 2 ठीक है, अब देखे, पॉने 3 है तो quarter to 3 पॉने 4, quarter to 4, पॉने 5, quarter to 5 पॉने 6, quarter to 6, समझ में आरी यह चीज, बिल्कुल आसान है पॉने को हम लोग बोलेंगे, quarter 2 clear है, समझ में आ गई, आगे बढ़ते है अब देखे, अगर मान लीजिए समय हो रहा है अब 2 बज करके 5 मिनट, कितना हो रहा है 2 बज करके 5 मिनट, यह वला टाइम 2 बज करके 5 मिनट, 2 बज करके 10 मिनट 2 बज करके 20 मिनट, 2 बज करके 25 मिनट तो मान लीजिए दो बज कर पाँच मिनट हो रहा है तो पाँच मिनट को बोलेंगे फाइप पास्ट पाँच मिनट को क्या बोलेंगे फाइप पास्ट पास्ट मतलब बीत चुका पाँच मिनट बीत गए दो बज के पाँच मिनट बीत गए मतलब यह सम इसका sense ही यह है तो 5 past और 2 का 2 का 2 ठीक है तो it's 5 past 2 अगर यहाँ पर 2 बच करके 10 minute होता it's 10 past 2 अगर यहाँ पर 20 minute होता अब दिखिए 15 minute नहीं लेंगे तो 15 का तो हम लोग सीख चुके हैं सवा है ना तो 20 लेंगे तो 2 बच करके 20 minute होगा तो क्या बोलेंगे 20 20 का 20 होता है तो 20 past 2 clear है समझ में आ रहा है चीज है ना अभी देखिए exactly 20 भी हो रहा है मतलब 19 हो रहा है अब यहाँ पर घड़ी में exactly हो रहा है 2 19 लगभग 20 ही है है ना तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे 19 past 2 19 past 2 मतलब 19 मिनट दो बजने के बाद 19 मिनट बीच चुके 19 past 2 समझ में आ रहा है यह था ट्रिक और घड़ी में कुल यही 5 प्रकार के समय होते हैं जो पूरे बसते हैं यह था ट्रिक अब डीटेल में हम लोग सीखते हैं एक एक करके फिर से ठीक है और एक बार बता दूं कि अभी जो आपको इस्क्रीन में दिख रहा है इसकी screenshot ले ले लिजे यह पांच य ट्रिक का यह एक ही पेपर में पूरा अंसर है यह देखे दो बजेगा 2 o'clock इसी को हम लोग 3 अगर बसता 3 o'clock ठीक है सवा दो क्वाटर पास्ट 2 सवा दो का क्या होगा सवा का क्वाटर पास्ट सवा का क्या होता है क्वाटर पास्ट अब 2 हो रहा है तो सवा दो का क्वाट तो साढ़े दो है, हाप पास्टू, साढ़े तीन, हाप पास्ट्री, साढ़े चार, हाप पास्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् 10 10 past 2 20 20 past 2 समझ में रहा है अब यहां पर दो बजा है तो दो बज़ा है तो दो बज़ने के हो सकता तीन बज़ा हो तीन बज़ करके 5 मिनट तो क्या हो जाता 5 past 3 तो फिर यहां पर भी चेंज आ जाता समझ में रही चीज दोस्तों यह था trick ठीक है अब डीटेल से सीखते है कोई चार्ट कुछ भी याद रखने का ज़रूत नहीं सबसे लास में एक और ट्रिक बताऊंगा जिसमें आप एक सेकंड में कोई भी टाइम बता सकते हैं एक सेकंड लगेगा सब भूल भी गये हैं कोई दिकत ने आसानी से बता पाएंगे चले डीटेल में सीखते हैं अभ करके 10 मिनिट हुए हैं है ना 10 पास टू ठीक है दो बच करके 20 मिनिट पंदरा नहीं लेंगे चुकि पंदरा का सवा होता है ठीक है इसलिए 20 लेंगे दो बच करके 20 मिनिट है ना तो 20 इस 20 पास टू अब बीच में कुछ नमर भाएगा 17 18 19 20 21 22 23 है ना वो सब भी आएगा उस करके 10 मिनिट हुए है इस तेन पास्ट टू कर ना ऌतू जैगा इसलिए यहां पर दूब बच करके दस मिनित हो रहे है तो यहाँ पर क्या कर देंगे सिर्फ यहाँ पर बदलाव आएगा समझ में आरी चीज अभी सवा दो बजे है सवा दो को अभी हम लोगों ने सीखा है सवा का क्या होता है तो इस वाटर पास्ट तो सवा तीन सवा चार सवा पांच समझ में आ गरे चली अभी दो बच करके 20 मिनिट हुए है ith 20 पास्ट त contradict जुकि दो बच करके 20 है तीन पीस होता it's twenty past three चार पीस होता it's twenty past four समझ में आरी यह चीज चली बढ़ते है to twenty it's twenty past two easy है लिए नधि हम लोग चली आते हैं साठे 2 साठे 2 को हम लोग साठे को क्या बोलते हैं half past इस half past 2 साठे 3 साठे 4 समझ मैंना फिर यहापे सिर्फ बदलाव आएगा जितना भी बच्छे साठे 2, साठे 3, साठे 4, साठे 5, साठे 6 बिंदास बता ये time ठीक है चली अब दो बज करके 35 मिनिट हुए है देखे यहाँ पर क्या एक तरीका है दोस्तो एक एक्जाक्ट तरीका मैं बता रहा हूँ दो बज करके 35 मिनिट को हम लोग बोलते हैं क्या लोग बोल सकते हैं सोच के देखे अभी तीन बजने में 25 मिनिट बचा हुआ है दो बज करके 35 मिनिट हुए है मतलब कि गड़ी की जो बड़ी सुई है बड़ा वाला काटा जो है वो साथ पे रहेगा ठीक है और छोटा वाला तो दो पे है ही तो तीन बजने में 25 मिनिट बचे हैं बोलेंगे है ना इसको देखे किया से बोलते है इस 25 to 3 मतलब तीन बजने में 25 मिनिट बचे है यह एक अच्छा तरीका है एक स्तांडर्ड वे है बचाने का ट्रिक तो मैंने आपको बताया ही प्रेक तुमकि ये वाला बचाना है तीन बजने में 25 मिनिट यह कब बचाना है दोस्तो ऐसा कब हो जाता है जैसे ही घड़ी की जो बड़ी वाला जी सुई है यानि बड़ा वाला जो काटा है वो छे को पार कर लेता है छे को पार करने के बाद घटते हुए क्रम में बताएंगे छे को पार कर जाएगा तब कैसे बताएंगे घटते हुए क्रम में descending order में ठीक है, कैसे बताएंगे, descending, घटता जाएगा, समझ में आ रहा है चीज, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अभी दो बच करके 40 मिनिट हुए है, तो घटते करम में बताना है, तो देखिए, कितना 20 मिनिट बचा है 3 बजने में, 2000 मिनिट बचा हुआ है, 3 बजने में, तो क्या बोलेंगे इसको, इस 22-3, अभी हो सकता थे, यहाँ पर ती 4 होता, तो ती 4 होता, तो तीटो पौर हो जाता, समझ में आ रहा है, यहाँ समझने वाली चीज है, और दोस्तो इस जितने भी मैं आपको चीजे बता रहा हूँ सबकी स्क्रीन सॉट लेते चलिए हो सके तो note down कर लेजिएगा बिल्कुल से बिल्कुल ठीक है चलिए बढ़ते हैं पॉने दो पॉने तीन ठीक है इस का मतलब क्या है कि तीन बजने में 2 मिनिट की कमी है तो इस तो इस सब्सक्रीक होता है चार पचास होने का मतलब है कि पांच बजने में दस मिनिट बचा हुआ है तो it's 10 to 5 समझ में आरी चीज ऐसे बताते हैं यह एक standard way है बताने का ठीक है इसलिए मैंने बुलाँ कि त्रिक से भी बताऊँगा और डीटेल से बताऊँगा दोनों तरीका आप सीख के रखे काम आएगा ठीक है चलिए अभी 2 बच करके 55 मिनट हुए है 2 बच करके 55 मिनट मतलब कि 3 बजने में 5 मिनट ही तो बचे है 3 बजने में 5 मिनट बचे है तो it's 5 to 3 5 मिनट बचा है तो 5 to 10 मिनट बचा है तो 10 to 20 मिनट बचा है तो 22 25 मिनट बचा है तो 25 to समझ मैं आ रहा है, बहुत आसान है, it's 5, 2, 3, clear है my friend, अब चलिए, ऐसे पुरा काप पार करने बाद, फिर 2, 5 पार करने बाद, फिर से 3 बज जाएगा, तो अभी 3 बजे है, it's 3 o'clock, समझ मैं आ रही है, बिल्कुल आसान है, ठीक है, एक बार फिर से मैं आपको trick revise करा दे रहा ह 3 बजेगा, 3 o'clock, 4 बजेगा, 4 o'clock, clear है, सवा, सवा को बोलते हैं, quarter past, तो सवा दो, quarter past 2, सवा 3, quarter past 3, सवा 4, quarter past 4, समझ मैं आ रही है, साढ़े, साढ़े को बोलते हैं, हाप past, सवा 2 हो रहा है, तो हाप past 2, साढ़े 3 हो रहा है, हाप past 3, साढ़े 4 हो रहा है, हाप past 4, clear है, quarter 2 है, पौने को हम लोग बोलते है quarter 2, तो पौने 3, quarter to 3 पौने 4, quarter to 4 कौने 5, quarter to 5, ठीक है कोई भी time अब बता सकते है, clear है समझ में आ रहा है, अब देखिए, एक time होता है 2 बज करके कुछ minute, यानि 2 बज करके 5 minute, तो जो minute यहाँ पर है, पहले time बताने का तरीका, trick हो गया last minute मैंने आपको बता थे, कि ऐसा तरीका बताऊंगा जिसमें 1 second, मान लिजे, सब भूल गए कुछ नहीं याद आ रहा है, सब भूल चगे, दिमाग पूरा blank, कुछ याद नहीं क्या बताना है, तो आप सीधा सीधा बोल सकते है मान लिजे 2,15 हो रहा है, तो आप बोलेंगे it's 2,15, क्या बोलेंगे it's 2,15, 2,30 हो रहा है it's 2,30, it's 2,30, 2,20 हो रहा है it's 2,20, समय मारा, ये एक trick, कीवे का भी एक trick है है ना, बिल्कुल आसान तरीका, कुछ भूल गए मैंने आपको बताया, trick बताया, detail बताया और trick का भी trick बताया ठीक है, तो इस तीनों तरीके से follow कीजिए, और ऐसे ही awesome और धासू वीडियो के लिए बने रही है वीवे एंगेर के सार्थ, और जैसे कि आप सब को पता है हमारी e-book है, e-book को लेना चाहते है इस देगर नंबर पर whatsapp कर लिजे इस e-book में complete 500 plus colorful pages है, हमारा spoken English का एक course है, साड़े छे घंटे का जो master spoken English course है उसी पर आधारी था ये e-book तो e-book को अगर अपलेना चाहे है, तो जरू सर जरू ले सकते हैं, इस e-book में आपको complete tenses मिलेगा, sentence formation मिलेगा, daily life sentence मिलेगा हर तरह के वाके बताने को आप कैसे वाके को English में convert करेंगे वो सिखाया गया है, word meaning सिखाया गया है, newspaper कैसे पढ़ें सब भू सिखाया गया इस वीडियो में, और इसी वीडियो का ये आधारित e-book है, तो e-book मंगा लेंगे, तो आपके लिए helpful हो जाएगा, ओके, तो आप bbanker.in की वेबसाइट पर जाकर के भी इसको ले सकते हैं, सीधे-सीधे whatsapp करके भी, आप इसको प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, thank you so much for watching, और ऐसे ही दासू, और awesome कर दो जाकर के भी पाउडा, बासू, बासूAlव you